नमस्ते dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का PT education पे एक बार फिर से। मेरा नाम है Rahul Hans Chaudhary और मैं आपके साथ आज जो सेशन करूंगा वो है PARLIAMENTARY COMMITTEES पार्ट 3। आज इसको पूरी तरीके से ख़त्म कर देंगे पार्लियामेंट्री कमिटी को, राइट। चलिए शुरू करते हैं आज का काम। ये पिछली सारी बातें हैं कि पार्लियामेंट्री कमिटी क्या है, कैसी उसकी क्लासिफिकेशन है। तो आज का पहला सवाल बताइए, स्टैंडिंग कमेटी का नेचर कैसा होता है, परमानेंट होता है या टेम्पररी होता है? पहला सवाल कमेंट थ्रेड में ज़रूर बताइए कि स्टैंडिंग कमेटी का नेचर कैसा होता है, परमानेंट या टेम्पररी। इसके बाद हमने देखा कि एडहॉक कमिटीज, दूसरा सवाल, एडहॉक कमिटीज का नेचर कैसा होता है, परमानेंट या टेम्पररी, चलिए बताइए। फिर ये चार्ट देखा, बहुत ही कमाल का chart, PAC public account committee, EC estimate committee, PUC public undertaking committee, right. इसके बाद हमने फंक्शंस एंड लिमिटेशंस देखे इन तीनों कमिटीज के। फिर हम आगे बढ़े, जैसे committees to inquiry, petitions, privilege, ethics और भी बहुत सारी, मतलब फिर इस तरीके की कमिटीज को हमने देखा, राइट। चलिए आपके लिए ज़रूरी सूचना, अगर आप चाहते हैं अपने माइंड को एनरिच करना, कनेक्टिंग द डॉट सीखना, बढ़िया नोट्स बनाना, तो आप आइए और एनरोल कीजिए PT education के C A B, C A booster premium level 1 में, जिसमें आपको मिलेंगे सारे Current Affairs और बेस्ट एडिटोरियल एनालिसिस, राइट। और अगर आप अपने आप को और दिखाना चाहते हैं तो पावर ऑफ 10 है आपके लिए, जिसमें 10 एडिटोरियल्स के आपको पूरे मतलब एक्सीलेंट एडिटोरियल एनालिसिस प्रोवाइड किए जाएंगे, राइट। एनरोल कीजिए, खुद भी एनरोल करवाइए, साथ ही साथ दोस्तों को भी बोलिए, घर परिवार में जिनको भी है। ज़रूरी नहीं है कि इसको सिर्फ जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं या जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं वही कर सकते हैं। Anyone can enrol in it. Like कोई अगर प्रोफेशनल है, कोई मैनेजरियल वर्क में है, वो भी इसको इसमें एनरोल करके इसका लुत्फ उठा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का काम। आज का काम जो है हमारा किस कमेटी से है, तो एक बार थोड़ा बैक में चलते हैं। यहाँ तक कि हमारी सारी कमिटीज हो गई थी। Now we move to service committees. Service committee जिसे हाउस कीपिंग कमिटीज भी कहा जाता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो इस पे आज हम बात करेंगे। तो हाउस कीपिंग कमिटीज में चार तरीके की कमिटीज हैं, तीन मैंने यहाँ लिखी हैं बस, क्योंकि वो जो तीसरी है वो उतनी काम की नहीं है, राइट। लाइब्रेरी कमेटी है, तो कुछ पार्लियामेंट की जो लाइब्रेरी है उसकी मेंटेनेंस वगैरह को लेके एक कमेटी बनाई गई है, जिसमें मतलब 6 लोग जो हैं वो लोकसभा से हैं, 3 राज्यसभा से, तो 9 मेंबर्स का भी वो कमेटी है बेसिकली। पहली कमेटी पे बात करते हैं, जनरल पर्पस कमेटी। ये कमेटी क्या काम करती है sir? This committee considers and advises on matters concerning affairs of house which don't fall within jurisdiction of any other committee. तो बेसिकली क्या काम करेगी, जो सदन के जितने भी मैटर्स हैं उन पे उनको सलाह देगी, उनके अफेयर्स पे उनको सलाह देगी और इस तरीके से सलाह देगी कि किसी दूसरे कमेटी के जुरिस्डिक्शन में ना, ना चली जाए, राइट। इसके चेयरमैन कौन होते हैं इस कमेटी के? तो स्पीकर और जो चेयरमैन होते हैं, यानी राज्यसभा के जो चेयरमैन होते हैं और लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं, वही इसके एक्स ऑफिशियो होते हैं, या एक तरीके से कह लीजिए प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं। साथ ही साथ इसमें बहुत सारे और मेंबर होते हैं, जैसे कि panel of vice chairperson from Rajya Sabha, chairperson in all departmental standing committees, या फिर बहुत सारे मतलब रिकॉग्नाइज्ड लीडर्स रूलिंग पार्टी के और सभी पार्टियों से, ये इन सब के इनमें मतलब ये सब इसके मेंबर होते हैं। तो सबको मिला जुला के इसको काम करना होता है, तभी इसका नाम ही क्या है, जनरल पर्पस कमेटी। उसके बाद नेक्स्ट है हाउस कमेटी। हाउस कमेटी क्या करती है? This committee deals with the residential accommodations of members and other amenities, जैसे कि आपका फूड हो गया, आपके मतलब रहने के सारे सुख सुविधाएं और भी बहुत सारी चीज़ें, तो कैसे आप रहेंगे। कहते हैं ना दिल्ली जाना है, दिल्ली का सफ़र, तो अगर आप एमपी बने तो दिल्ली में आएंगे, आपको कोठी मिलेगी अच्छी खासी, तो वो सब जो चीज़ें हैं उसका मेंटेनेंस वगैरह वो ये कमेटी डील करती है। लोकसभा में इसके बारह मेंबर्स हैं और दोनों सदनों में इसकी कमेटीज हैं अपनी अलग अलग से। उसके बाद joint committee on salaries and allowances of member, अब ये तो भाई बहुत ज़रूरी है, है ना, सैलरी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो this committee constituted under salary allowances and pensions of members of parliament act 1954, ये आप सन याद रख लीजिएगा क्योंकि बहुत पहले एग्जाम में भी आ चुका है, ये एक्ट देके ईयर पूछ लिया गया था, राइट। तो इसको आप याद रखिएगा, इस एक्ट के तहत ही इनको सैलरीज और अलाउंसेज मिलती हैं। इसमें पंद्रह मेंबर्स हैं इस कमेटी के ऊपर, दस लोकसभा से, पांच राज्यसभा से, राइट। तो ये हो गई हमारी हाउसकीपिंग। लाइब्रेरी कमेटी मैंने आपको बताई दी, उसमें कितने मेंबर्स हैं, उसमें नौ मेंबर्स हैं, छह कहाँ से हैं, छह से हैं लोकसभा से और तीन कहाँ से हैं, तीन हैं राज्यसभा से। चलिए ये हो गया हमारा सर्विस कमेटी भी हमारी हो गई। Now move to departmental committees, जो चौबीस तरीके की हैं वो डिपार्टमेंटल कमिटीज के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी पढ़ लेते हैं, चौबीस की चौबीस नहीं पढ़नी है, डोंट वरी अबाउट इट. पहला point, this committee has been constituted on the recommendations of rules committee in 1993। तो रूल्स कमेटी ने बोला था भाई आप एक डिपार्टमेंटल कमिटीज बनाइए उन्नीस सौ तिरानवे में, राइट। उस वक्त भारत के प्रेसिडेंट कौन थे, ये आपका तीसरा सवाल, who was the president of India in 1993। आगे चलते हैं, originally there were 17 committees set up under this departmental committees, लेकिन बाद में नंबर इंक्रीज करके 24 कर दिए गए। सात और कमिटीज ऐड की गई 2004 में, ओरिजिनली 17 थी, सात और ऐड हो गई तो कितनी हो गई टोटल हमारे पास हो गई 24 कमिटीज। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि डिपार्टमेंटल कमिटीज के अंदर ही कितनी आती हैं, 24 कमिटीज आती हैं। हर कमिटी के कितने मेंबर, इकतीस, इक्कीस लोकसभा से, दस राज्यसभा से, नॉमिनेटेड बाय स्पीकर और चेयरमैन। और ये जो सारी की सारी 24 कमेटी हैं, आठ काम करती हैं राज्यसभा के अंदर और 16 काम करती हैं लोकसभा के अंदर। अब जो मिनिस्टर होते हैं वो इसके मेंबर नहीं हो सकते इस कमेटी के, ये आप ध्यान रखिएगा। अब जो आठ राज्यसभा के लिए काम करती कौन कौन सी हो गई, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ कमेटी ऑफ होम अफेयर्स हो गया, या कमेटी ऑन इंडस्ट्री हो गई, या committee of science and tech, environment and forest हो गए, कमेटी ऑन ट्रांसपोर्ट हो गए, इस तरीके से कुल मिला के आठ हैं। और इसी तरीके से जैसे कमेटी ऑन लेबर ये आपका लोकसभा के अंदर आएगी, committee on petroleum and natural gas ये आपका लोकसभा के अंदर आएगी। तो इस तरीके की सोलह और कमिटीज हैं। अब इनके फंक्शंस क्या हैं, छोटे से फंक्शंस हैं। Consider demand for grants of concern ministries before they discuss voted in the Lok Sabha. तो जितने भी अनुदानों की जो मांग होती है उसको ये लोग कंसिडर करते हैं, राइट, वेरियस वेरियस मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स को लेके। उसके बाद to examine bills, annual reports pertaining to ministries and departments, to consider the long term policy documents presented to the house, right. तो ये इनके कुछ चुनिंदा फंक्शंस है। लिमिटेशंस क्या है, वही जो बाकी सारी कमिटीज के थे कि डे टू डे अफेयर्स में ये लोग इंटरवीन नहीं कर सकते, साथ ही साथ PARLIAMENTARY COMMITTEES जो दूसरी PARLIAMENTARY COMMITTEES हैं उनके जुरिस्डिक्शन में ये लोग प्रवेश नहीं कर सकते। तो इस तरीके के इनके कुछ लिमिटेशंस हैं इनके साथ। इनके कुछ मेरिट्स भी हैं, डिमेरिट्स भी हैं, वो तो फिर मेंस का पार्ट हो जाता है, उसमें हम उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, वो माइक्रो डिटेलिंग हो गई, उसको हमें नहीं जानना, राइट। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट इज कंसल्टेटिव कमिटीज। अब कंसल्टेटिव कमिटीज नाम से ही समझ रहे हैं ना, कंसल्टेंसी आजकल बहुत चल गई है, कंसल्टेंसी फर्म्स, राइट। तो इसी तरीके से सदन में भी कंसल्टेटिव कमिटीज हैं। These committees attach to various ministries, departments of central government. तो हर अलग-अलग मंत्रालय और उनके डिपार्टमेंट्स के साथ ये कमिटीज अटैच होती हैं। इनके जो हेड होते हैं वो कौन होते हैं, मिनिस्टर होते हैं, या तो पर्टिकुलर कोई मिनिस्टर होंगे, नहीं तो फिर minister of state in charge होंगे, जो इन कंसल्टेटिव कमिटी जो कि वेरियस मिनिस्ट्रीज की अलग-अलग है उनके हेड होते हैं। मैक्सिमम आप इसमें कितने मेंबर रख सकते हैं, तीस, मिनिमम कितने रख सकते हैं, दस। तो दस से तीस के बीच में आंकड़ा झूलता रहता है। और जो मेंबरशिप होती है इस कमेटी की वॉलंटरी होती है, आप कभी भी इस कमेटी की मेंबरशिप को अपने आप से त्याग कर सकते हैं और अपने आप से ग्रहण भी कर सकते हैं। These committees are constituted by Ministry of PARLIAMENTARY Affairs. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि ये कमेटी किसके द्वारा बनाई जाती है, मिनिस्ट्री ऑफ PARLIAMENTARY AFFAIRS के द्वारा। और जनरली ये कमेटी एज पर ट्रेडिशन देखा गया है कि जैसे ही नई लोकसभा आती है तो ये कमेटी बनती है। तो जैसे ही मान लीजिए कि किसी का टर्म कंप्लीट हो गया, सरकार का टर्म कंप्लीट हो गया, तो ये अपने आप ही डिसॉल्व हो जाएगी ये कमेटी। फिर नई नई सरकार आएगी, नई लोकसभा बनेगी, तो उसमें ऑटोमेटिक है कि फिर नई कमेटी का गठन होगा। This committee also provide the forum for informal discussions between ministers and members of parliament on policies and programs on government. तो एक तरीके से इनफॉर्मल डिस्कशन प्लेटफॉर्म देती है ये कमेटी, जहां पे सभी लोग अपने इनफॉर्मल तरीके से चीजों को डिस्कस कर सके। तो ये है कंसल्टेटिव कमिटीज, क्लियर, राइट। तो ये हमने देखा डिपार्टमेंटल कमिटीज, कंसल्टेटिव कमिटी, जो छोटा सा हमारा हिस्सा छूट गया था वो आज हमने कंप्लीट कर लिया। अब मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीक। नेक्स्ट वीक का शेड्यूल मैंने पहले ही लगा दिया है, क्या क्या करेंगे एक बार देख लेते हैं। अठारह जनवरी को हमारी मुलाकात होगी, सोमवार को।
और मंडे के दिन हम करेंगे दिसंबर Current Affairs MCQs का पार्ट फोर और दिसंबर के जो सौ एमसीक्यूज हैं जिनका मैंने आपको प्रॉमिस किया था मैं वो आपको दे दूंगा, राइट। आप में से जितने लोग इसके पीडीएफ चाहते हैं वो भी बताइए, कितने लोग आप चाहते हैं कि ये सौ के सौ क्वेश्चंस का पीडीएफ आपको मिले ताकि आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सके। कमेंट थ्रेड में जरूर आंसर करो, आंसर नहीं करोगे पीडीएफ नहीं दूंगा, सीधी सी बात है। आंसर आप पार्टिसिपेशन करोगे, जिन जिनको ये Current Affairs के जो एमसीक्यूज चल रहे हैं इनके ऊपर अगर आपको इनकी पीडीएफ चाहिए फॉर प्रैक्टिसिंग और for revising, do let us know, right, in the comment thread. इसके बाद 19 जनवरी ट्यूसडे को हम बात करेंगे इंडियन जुडिशरी, हम लोग स्टार्ट करेंगे। पार्लियामेंट हमारा पूरी तरीके से खत्म हो चुका है, पीछे के भी हमने सारे इंडियन पॉलिटी की चीज़ों को देख लिया है। Now we move to Supreme Court, High Court, इन पे हम बात करेंगे। 20 जनवरी वेडनेसडे को हम बात करेंगे जनवरी Current Affairs MCQs part one 2021, क्योंकि मिड जनवरी जा चुका है, आधा महीना निकल चुका है। 21 जनवरी थर्सडे को हम बात करेंगे इंडियन जुडिशरी पार्ट टू के बारे में। 22 जनवरी फ्राइडे को five facts of the week, कैसे लग रहे हैं आपको फाइव फैक्ट्स? साठ फैक्ट्स हमारे हो जाएंगे, बहुत ही बेहतरीन फैक्ट्स चल रहे हैं, आप इनको अच्छे से रिवाइज करते रहिए। तेईस जनवरी को फिर हम बात करेंगे एक नई चीज़ के ऊपर, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, new trade policy of India. Bharat की न्यू एफटीपी लॉन्च हुई है अभी हाल ही में, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी या न्यू एनटीपी भी कह सकते हैं, न्यू ट्रेड पॉलिसी, उसके ऊपर हम बात करेंगे तेईस जनवरी को, राइट। मिलेंगे अगले वीक में। और आप लोग चाहते हैं कि Current Affairs की एक कंपाइलेशन आपको सब जगह मिल जाए रेडी फॉर्म में, ताकि आपको इजीली आप उसको पढ़ सके, रिवाइज कर सकें और अपने आ, अपने आप को सुनिश्चित कर सके, अपना अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस लेके आ सके कि now we are going to crack that exam, right. तो बुक स्टोर पे ये Current Affairs की एनुअल कंपाइलेशन 2020 की अवेलेबल है। दिए हुए लिंक पे जाइए, क्लिक कीजिए, पीडीएफ परचेज कीजिए, अपनी लाइब्रेरी बनाइए, पढ़िए और खुश रहिए। मिलेंगे अगले सेशन में। टिल देन टेक केयर, नमस्ते, जय हिंद।